हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन बाजार ने अपनी कल की तेजी को कायम रखा। निफ्टी एक सौ चौदह अंक चढ़कर सत्रह हज़ार एक सौ के पार बंद हुआ। निफ्टी के पचास में से छत्तीस शेयरों में तेजी रही। निफ्टी बैंक में भी लगातार दूसरे दिन अच्छी रैली दिखाई दी। सेंसेक्स तीन सौ पचपन और निफ्टी बैंक चार सौ पैंसठ अंकों से ज़्यादा चढ़कर बंद हुए। निफ्टी मिड कैप लगातार तीसरे दिन हरे निशान में बंद हुआ। निफ्टी स्मॉल कैप में भी तेजी दिखाई दी, लेकिन अगर पूरे हफ्ते की बात करें तो निफ्टी इस हफ्ते पाँच महीने के निचले स्तर पर बंद हुआ। ये लगातार तीसरा हफ्ता है जब निफ्टी में गिरावट दिखी है। इस हफ्ते निफ्टी के पचास में से पैंतीस स्टॉक्स गिरकर बंद हुए हैं। निफ्टी मिड कैप और स्मॉल कैप इंडेक्स में ये ये गिरावट सात महीनों के निचले स्तर पर है। बाजार में आज दिन भर और पूरे हफ्ते क्या हलचल रही और अगले हफ्ते के लिए क्या ट्रिगर रह सकते हैं, पूरे एनालिसिस के साथ हमारे साथ मौजूद हैं हमारे सहयोगी पूजा त्रिपाठी।
जी, ये हफ्ता पूरा उतार चढ़ाव भरा रहा बाजार के लिए। आज पॉजिटिव क्लोजिंग जरूर हो रही है, लेकिन उसके बावजूद अगर निफ्टी की ओवरऑल क्लोजिंग देखें तो लगातार ये तीसरा हफ्ता था जब हमने गिरावट ही देखी और पाँच महीने के निचले स्तर पर अगर ये पूरा हफ्ता देखें तो क्लोजिंग देखने को मिली है। निफ्टी के पचास स्टॉक्स में से पैंतीस स्टॉक्स ऐसे थे जहां पर की गिरावट थी और इंडसइंड बैंक, आयशर मोटर जैसे स्टॉक्स में सबसे ज़्यादा गिरावट देखने को मिली है। इस हफ्ते के परफॉर्मेंस की अगर बात करें बाजार की तो ब्रॉडर इंडाइसेस में निफ्टी ने दो परसेंट का नेगेटिव रिटर्न दिया। स्मॉल कैप इंडेक्स अगर देखेंगे तो वहां पर तीन परसेंट की गिरावट दर्ज हुई और मिड कैप इंडेक्स में भी करीब करीब दो परसेंट की गिरावट इस बार दर्ज हुई है। स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन में इस बार सेक्टर माफ कीजिएगा सेक्टरल अगर परफॉर्मेंस देखें तो आज एनर्जी, फार्मा, रियल्टी ये सभी थे जो कि हल्की पॉजिटिव नोट पर बंद हुए। अगर ये पूरा हफ्ता देखें तो पॉजिटिव रिटर्न हुआ है, लेकिन सबसे ज़्यादा टूटा है पीएसयू। यहाँ पर पीएसयू स्टॉक्स सरकारी बैंकों में सबसे ज़्यादा वीकनेस थी। उसके बाद ऑटो स्टॉक्स में काफ़ी ज़्यादा वीकनेस देखने को मिली, करीब तीन परसेंट की। बैंकिंग शेयर काफ़ी टूटे, I T, F M C ji, metal, ये सभी नेगेटिव रिटर्न इस हफ्ते देखने को मिला इन सभी में। आ, इसके अलावा निफ्टी की अगर बात करें तो सबसे अच्छा परफॉर्म किया है बीपीसीएल ने, आठ परसेंट का करीब नौ परसेंट की ते, तेजी इस पूरे हफ्ते दिखी है, क्योंकि कच्चे तेल में भी हम देख रहे थे कि गिरावट थी तो उसके बेनिफिशरीज ये तमाम स्टॉक्स थे और बीपीसीएल इस बार और निफ्टी का रहा टॉप गेनर इस हफ्ते का। आ, उसका आ, उसके बाद अगला नंबर है टेक महिंद्रा का। टाइटन, पावर ग्रिड में शानदार तेजी थी दो परसेंट की। उसके अलावा एशियन पेंट्स को भी क्रूड में गिरावट का फायदा मिला। निफ्टी में गिरने वाले शेयरों की अगर बात करें तो इंडसइंड बैंक टूटा था सबसे ज्यादा ग्यारह परसेंट इस पूरा वीक। आयशर मोटर्स में करीब चार परसेंट की गिरावट, एस बी आई, रिलायंस और H D F C life में करीब चार चार परसेंट की गिरावट इस पूरे वीक देखने को मिली थी। तो लगातार तीसरा हफ्ता हमने गिरावट देखा है। अब देखना होगा नेक्स्ट वीक सेंट्रल बैंकों की बैठक होगी, फेड की बैठक होने वाली है, जिसका कि रिएक्शन बाजार पर देखने को मिल सकता है।